हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको पाँच से दस मिनट में बनने वाली दो आसान रेसिपी बनाने का तरीका बताऊंगा और इनको आप वेट लॉस में भी यूज़ कर सकते हैं, कम ऑयल में बना सकते हैं। एक हम बनाएंगे besan ka chilla और दूसरा हम बनाएंगे सूजी पोहा और थोड़ी सी सब्जियों के साथ बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी हेल्दी और टेस्टी होता है खाने में। आप इसको बच्चों के स्कूल टिफिन के लिए दे सकते हैं, वेट लॉस में भी इस रेसिपी को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम besan ka chilla बनाएंगे यहाँ पे। तो एक कप आपने बेसन लेना है और बेसन को एक बाउल में डाल दीजिए। इसके साथ में थोड़े से नमक मिर्च मसाले भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। एक छोटा चम्मच अजवाइन ऐड कीजिए। बेसन से बनी हुई चीज़ें केवल हम खाते हैं ना, गैस्ट्रिक हो जाती है, अजवाइन डाल के बनाएंगे गैस्ट्रिक वगैरह नहीं होगी। थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कीजिएगा और इसके साथ में थोड़ी सी मैंने इसमें kasoori methi ऐड की है। एक पिंच आपने इसमें हींग ऐड करनी है, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। और थोड़ा सा आप इसमें baking powder ऐड कर दीजिए, इससे अच्छा स्पंज आ जाता है। और एक मैंने छोटे साइज़ का घी लिया, बड़े साइज़ के घी का आपने यूज़ नहीं करना है यहाँ पे, क्योंकि उसमें बीज वगैरह रहते हैं और वो पके होते हैं। तो ये देखिए घी को आपने ना यहाँ पे छील लेना है। अब यहाँ पे मैं घी के चिल्ले तो बना रहा हूँ क्योंकि वेट लॉस में घिया सबसे ज़्यादा फायदेमंद रहता है। आप सब्जियाँ डालना चाहे सब्जियाँ भी इसमें डाल सकते हैं। अब घी को आपने देखिए कद्दूकस कर लेना है यहाँ पे, इसको ग्रेट कर लीजिए और मोटे वाली साइड से आपने इसको ग्रेट करना है, ठीक है। ग्रेट करने के बाद आपने इसमें थोड़ा सा ना नमक ऐड करना है। नमक के साथ मिक्स करके कम से कम पाँच मिनट तक आपने ना घी को इसी तरह से छोड़ देना है। इससे क्या होगा, एक तो घिया सॉफ्ट हो जाएगा और दूसरा जितना भी इसमें पानी रहेगा ना वो सारा साइड में निकल जाएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसको इसको ज़ोर से इस तरह से प्रेस कीजिए, इसमें जितना पानी है वो एक साइड में हो जाएगा। अब इस पानी को आपने फेंकना नहीं है, इसको आप ना बेसन के घोल में यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए घी का पानी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। अब आपने ना बेसन में पानी ऐड करना है। तो एक कप मैंने बेसन लिया था, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा कप मैंने इसमें ना पानी का ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से पानी के साथ बेसन को मिक्स कर लेते हैं। डेढ़ से दो मिनट तक बेसन को फेंट लीजिए, अच्छी तरह से फेंटना है ताकि बेसन थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और थोड़ा यहाँ पे फ्लफी भी हो जाए। और इसके बाद जो आपने घिया ग्रेट करके रखा होगा ना वो भी इसमें ऐड कर देना है। तो मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप घिए के चिल्ले नहीं बनाना चाहते हैं, प्याज टमाटर इसके साथ में beans और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। तीखा करने के लिए मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड की है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करते हैं और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो अभी आपने इसमें ना ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जब हम इसमें घी को मिक्स करेंगे ना तो हो सकता है कि हमारा जो बैटर है वो थोड़ा पतला हो जाए। एक चम्मच मैंने इसमें दही ऐड की है। अगर आपके पास दही ना हो तो इसकी जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, इससे अच्छा ना स्पंज आ जाता है। तो ओके देखिए दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब हम बैटर को थोड़ा सा ना पतला करेंगे यहाँ पे, क्योंकि ज़्यादा थिक बैटर में अगर आप चिल्ला बनाएंगे ना तो वो मोटा रह जाएगा और ज़्यादा चिल्ला मोटा रहेगा ना तो अच्छे से पकेगा नहीं। ये देखिए इस तरह से आपका जो घोल है वो बनके तैयार होना चाहिए। इसके बाद आपने एक पैन लेना है, उसमें हल्का सा ना घी बटर या फिर ऑयल लगाना है। ऑयल को हल्का सा ना गर्म कर लीजिए। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा सारे का सारा ऑयल जो उसको निकाल लेते हैं। पैन को हल्का सा मैंने देखिए ऑयल के साथ गर्म किया था। उसका गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम टू लो कर देनी है और जो बैटर बना के रखा होगा ये देखिए इस तरह से बैटर को पैन में डाल दीजिए। और फिर आपने ऊपर से थोड़े से ना वाइट तिल ऐड करने हैं। वाइट तिल भी काफ़ी हेल्दी होते हैं। थोड़े से मैंने देखिए ऊपर से वाइट तिल डाल दिए है।
कवर कर दीजिए। कम से कम तीन मिनट तक एक साइड से आपने इसको पकने देना है। इतनी देर में आपका जो बैटर है ऊपर से पूरी तरह से सूख जाएगा और हल्के से देखिए इस पर दाने भी आ जाएंगे। थोड़ा सा मैंने ऊपर से ना ऑलिव ऑयल डाला है। फिर आपने इसको पलटी कर देना है और पलटी करने के बाद कम से कम दो मिनट तक ना दूसरी साइड से भी इसको पकने दीजिए। और ये देखिए इस तरह से इसमें ना होल कर देने हैं। इससे क्या होगा, स्टीम बाहर आती रहेगी और आपका जो चिल्ला है अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाएगा। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। तो इसी तरह से आप ना इंस्टेंट पाँच से दस मिनट में इसको बना सकते हैं। टेस्टी भी काफ़ी होते हैं और हेल्दी भी होते हैं। आप इनको मिंट चटनी के साथ ना सर्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए सूजी का चिल्ला बनाएंगे। आधा कप पोहा, एक कप सूजी ली है। सूजी को आपने ना ग्राइंडर जार में डाल देना है। मोटी वाली सूजी है मेरे पास, अगर आपके पास बारीक सूजी है उसको पीसने की जरूरत नहीं होती है। साथ में आप इसके ना पोहा भी डाल दीजिए और इनको ना ग्राइंड कर लीजिए। इनका आपने एकदम फाइन ना पाउडर बना लेना है। देखिए इस तरह से। फिर इस पाउडर को आपने एक बड़े से बाउल में डाल देना है। आधा चम्मच आप इसमें ना नमक ऐड कर दीजिए। आधा कप आपने इसमें दही ऐड करनी है और आधा कप आप इसमें ना गुनगुना पानी ऐड कीजिए। गुनगुना पानी मैंने तो डाला है ताकि जो सूजी है वो अच्छी तरह से जल्दी सॉफ्ट हो जाए। अच्छी तरह से आपने सूजी और दही को मिक्स कर लेना है। पहले आपने ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है क्योंकि घोल ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो क्या देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। फिर थोड़ा सा इसमें गुनगुना पानी और ऐड करते हैं। तो टोटल मैंने यहाँ पे ना एक कप पानी का इसमें ऐड कर दिया है और फिर पानी को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब आपने ना इस बैटर को कम से कम पाँच मिनट का रेस्ट देना है ताकि सूजी और पोहा जो हमने इसमें ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएँ। तो ऊपर से कवर करके छोड़ दीजिए। सब्जियाँ ऐड करेंगे, एक प्याज, शिमला मिर्ची, beans और गाजर का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। जो प्याज है इसको आपने बारीक काट लेना है। तो इस तरह से प्याज में कट लगाइए। कट लगाने के बाद इसको ना एक या दो पीसेस करके बारीक काट लीजिए। और जितनी भी आपकी सब्जियां रहेंगी ना सबको आपने इसी तरह से चॉप करके ऐड करना है। तो शिमला मिर्च को भी देखिए इसी तरह से आपने पहले जूलियन काट लेना है और उसके बाद शिमला मिर्च को भी बारीक काट लीजिए। अब गाजर थोड़ी सी हार्ड होती है, गाजर को आप ना ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो क्या देखिए गाजर को अगर आपने कटिंग करके डालना हो तो इस तरह से स्लाइस काटिए। फिर आपने गाजर को जूलियन काटना है, इकट्ठा करके पकड़िए। इस तरह से आप गाजर को फाइन चॉप कर सकते हैं। और beans को भी आपने इसी तरह से कटिंग कर लेना है। आप इसमें ब्रोकली वगैरह भी ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब ये जो सब्जियां ना इनको हम थोड़ा सा पका के ऐड करेंगे। आपने एक पैन लेना है, उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा थोड़े से इसमें mustard seed ऐड करने हैं, सरसों के बीज। साथ में आधा चम्मच आप इसमें ना साबुत जीरा ऐड कीजिए। जैसे जीरा चटक जाएगा एक छोटा चम्मच आपने बारीक कटो अदरक और एक छोटा चम्मच आपने बारीक कटी हरी मिर्च ऐड करनी है। इनसे एक अच्छा टेस्ट आएगा और नाश्ता हमारा तीखा भी हो जाएगा। तो अदरक और हरी मिर्च को थोड़ी देर पका लीजिए, फिर आपने इसमें वेजिटेबल ऐड कर देनी है। अब वेजिटेबल को कच्चा भी डाल सकते हैं, बट जब इनको पकाते हैं ना तो आपका जो घोल है वो बाद में कई बार ना पतला हो जाता है। तो क्या देखिए हम इस सब्जियों को हम ना पका के ऐड करेंगे। थोड़ी सी मैंने साथ में ब्रोकली भी इसमें ऐड कर दी है। हाई फ्लेम में कम से कम दो मिनट तक आपने इन सब्जियों को पका लेना है, ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है।
इतनी देर में सब्जियाँ थोड़ी सी ना सॉफ्ट हो जाती हैं और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है ताकि सब्जियों में एक अच्छा नमक का टेस्ट भी आ जाए। तो ये देखिए हल्का सा सब्जियों का जो कलर है यहाँ पे चेंज हो चुका है। फिर आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और इनको हल्का सा ना ठंडा होने दीजिए। दूसरी साइड में देखिए सूजी ने अच्छी तरह से पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है और सॉफ्ट भी यहाँ पे हो चुकी है, पर जो ये बैटर है ना बहुत ज़्यादा ही थिक हो चुका है। फिर आपने इसमें पानी ऐड करना है। अब यहाँ पे आप ठंडे पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो आधा कप देखिए मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से ना पानी के साथ इसको मिक्स कर लेते हैं। फिर आपने इसमें वेजिटेबल भी ऐड कर देनी है। तो सब्जियाँ हल्की सी गुनगुनी यहाँ पे और सब्जियाँ मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। सब्जियों को भी अच्छी तरह से आप यहाँ पे ना मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए बैटर हमारा यहाँ पे तैयार हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें या तो बेकिंग सोडा ऐड करना है या फिर आप इसमें ना इनो ऐड कीजिए। इससे जो आपका नाश्ता है अच्छा सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। तो इनो डालने से पहले हल्का सा पानी डालना है और पानी के ऊपर आपने इस तरह से देखिए इनो डाल देनी है और अच्छी तरह से इनो को मिक्स कर लीजिए। आप पूरा पैकेट नहीं डाल देना है, थोड़ी सी इनो का यूज़ करना है यहाँ पे और अच्छी तरह से देखिए मिक्स कर लीजिए। इसके बाद आपने साथ साथ में ही जल्दी से एक पैन लेना है और उसमें हल्का सा आपने ना बटर लगाना है। जैसे पैन हल्का गर्म हो जाएगा फिर आपने एक लैडल भर के देखिए बैटर की डाल देनी है। इस तरह से बिखेर दीजिए और फिर आपने इसको ऊपर से कवर कर देना है और कवर करके ना इसको पकने दीजिए। कम से कम इसको ना दो से तीन मिनट तक एक साइड से पकने देना है। जब ऊपर से आपको लगता है बैटर सूख चुका है फिर आपने इसको ना पलटी करना है। तो पलटी करने से पहले हल्का सा आप इसमें बटर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं आप। ये देखिए इस तरह से, इससे क्या होगा दूसरी साइड भी एक अच्छा कलर आ जाएगा और बड़े आराम से आपने पलटी कर देना है। ये देखिए इस तरह से आप इसको पलटी कर दीजिए और स्लाइसर की सहायता से आपने छोटे छोटे ना इसमें होल कर देने हैं। अभी जो मेरा पलटा है ना ये सिलिकॉन का है, प्लास्टिक का नहीं है, क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं कि आप प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं, तो सिलिकॉन को आप हीट में यूज़ कर सकते हैं। दूसरी साइड को पलटी कर दिया है और ये आपका बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलकर नई वीडियो के साथ। Thank you.